हेलो फ्रेंड स्वागत है आपका आपके अपने लीगल चैनल में मैं हूँ एड़ोकेट सनी शर्मा और दोस्तो आज किस वीडियो में बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज में आपको बताने वाला हूँ दोस्तो एक ऐसा लेटेस्ट निर्णे बताने वाला हूँ जिससे वास्त हमें आपको पता चलेगा कि भाई या चीजे किस तरफ जा रही है और यहां पर एक्चुल में आपके लिए रास्ते बंद हो चुके दोस्तो हाली का 22 अप्रेल 2022 का निर्णे और निर्णे बिलकुल ऐसा है जो कि जवलंत मुद्दे पर है जवलंत मुद्दा क्या इंट्रिम मेंटेनिदेंस आज के समय पे बहुत सारे आप मेंसे ऐसे सफरर होंगे जो है कि किसी भी तरह से जो वाइफ है वो मेंटेनिस के अधिकार्णी नहीं है लेकिन कोट का यह मानना है कि भाई अब याप इंटेरिम इंटेनिस तो दो फिर आगे ट्रायल में देखते है लेकिन maintenance पो उसका area और परमंद का जो दबाव होता है वो इतना बढ़ जाता है कि उसको लगता है कि मेरे साथ अन्याय हो रहा है इस परकार की बहुत सारे राइट इससे खतम हो सकता है दोस्तों वीडियो में आखरी तक बने रहेगा यह नया चैनल है इसको जरूर सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक कर दें और जितना हो सकता है शेर करें अब दोस्तों यहाँ पर इंट्रिम मेंटेनेंस का एक ओडर हुआ और इस इंट्रिम मेंटेनेंस के ओडर के अगेश्ट पती और पतनी दोनों ने रिविजन फाइल करी अंडर सेक्शन 397-401 of CRPC में हजबन की जो रिविजन थी वो इस ओडर को क्याश्ट करने के लिए थी पतनी की जो रिविजन थी वो मेंटेनेंस को बढ़ाने के लिए थी अब यहाँ पर कोर्ट ने बिल्कुर टेकनिकल तरीके से इसको बताया है आप लोग ध्यान से समझेगा कोर्ट ने कहा कि जो इंटरी मेंटेनेंस को ओडर होता है यह इंटर लोकिटरी ओडर होता है और इस ओडर के अगेस्ट जो रिविजन होती है वो मेंटेनेंबल नहीं होती इधर अंडर सेक्शन 19 of Family Quartz Act और अंडर सेक्शन 397 oblique 401 of CRPC साथी कोर्ट ने कहा कि जो इंटर लोकिटरी ओडर होता ह यह किसी भी प्रकार से आपकी liabilities और rights को decide नहीं करता है और जो भी आप revision file करते हो वो उसी order के खिलाफ हो सकती है जो finality में हो तो यह जो order है यह final order तो ही नहीं तो ऐसा जो interlocutory order होगा इसके खिलाफ आप revision file नहीं कर सकते है अब दोस्तों इसका तो फिर सीधा सा मतलब हो गया कि जो interim maintenance आपके उपर बंधा है वो permanent हो जाएगा अगर इसी चीज़ को follow किया जाए आप यह मान के चल सकते हैं कि अगर job interim का order होगी है फिर जब तक आपका case का disposal नहीं हो जाता final order नहीं आ जाता तब तक वो आपके उपर वैसा का वैसा ही बंधा रहेगा दोस्तों यह भी हाल वहाँ जाकर के आप इस judgment को पूरा पढ़ सकते हैं समझ सकते हैं next video में नहीं legal जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूँ तब तक के लिए goodbye and thank you for watching take care